हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा useful winter special tips and tricks जो कि आपकी सर्दी को बेहद आसान बना देंगे। सर्दियों में होने वाली प्रॉब्लम्स को आपको छुटकारा दे देंगे चुटकियों में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। मेरा सबसे पहला हैक है इस तरह की स्लीपर्स को लेकर। जैसे कि अब विंटर्स आ चुकी है तो इसको हम नहीं पहन सकते हैं, तो ये अभी बंद ही रहेंगी, लेकिन आप इसे अब की बार सर्दी में पहन सकते हैं। वो कैसे पहन सकते हैं ये मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो आपको इस तरह से सॉक्स ले लेनी है या फिर आप एक स्वेटर ले लें और उस स्वेटर की स्लीव्स जो है वो आपको कट कर लेनी है दोनों ही। तो इसके लिए आप किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप सॉक्स यूज़ कर रहे हैं तो सॉक्स को आपको इस तरह से आगे से जो है वो कट करना पड़ेगा। तो अगर आप स्लीव्स किसी भी जर्सी की यूज़ कर रहे हैं तो उनको आप कट करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर मैंने इसको कट कर लिया है। उसके बाद में आपको क्या करना है कि सॉक्स को इस तरह से चप्पल के जो है अंदर की साइड डाल देना है। इस तरह के स्लीपर्स के लिए ये स्पेशल हैक है। और फिर आपको एक साइड से पकड़ना है सॉक्स को और इस तरह से आप जैसे देख रहे हैं इसी तरह से आपको सॉक्स को चढ़ा देना है। इस तरह से चढ़ाने के बाद में पीछे की साइड से भी आपको सॉक्स को पकड़ना है और इसको जो है आपको कुछ इस तरह से लेकर जाकर पीछे की तरह इस तरह से सिलाई कर देनी है। तो आप इसे इस तरह से पीछे की तरफ सिल दें। यहाँ पर ये हमारी गर्म स्लीपर्स बनकर तैयार हो चुकी हैं। अगर हम इन्हें पहनेंगे तो हमें बिल्कुल भी ठंडी ये नहीं लगेंगी। तो आई होप कि ये हैक का आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। तो चलते हैं हमारे विंटर स्पेशल नेक्स्ट हैक की तरफ। मेरा अगला जो हैक है वो इस तरह से शूज़ को लेकर है। जब भी शूज़ वगैरह के तले गायब हो जाएं या फिर तले हैं भी हैं तो अगर हम इन्हें सर्दी में पहनते हैं तो ये हमें अंदर से काफ़ी ठंडे लगते हैं, चाहे हम सॉक्स डालकर ही हम इन्हें पहने। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि इस तरह से कोई भी गर्म कपड़ा ले लेना है और इस गर्म कपड़े को आप इस तरह से शूज़ पर रख दें और इस तरह से नाप से इसको जो है आपको कट कर लेना है। तले के नाप से भी आप इसको कट कर सकते हैं। उसके बाद में इस कपड़े को आपको जो है इस तरह से शूज़ में डाल देना है। इससे चाहे आप सॉक्स पहनकर डालें तो ये बिल्कुल भी हमें ठंडे नहीं लगेंगे। तो बच्चों के लिए स्पेशल हैक है, तो बच्चों को ज़्यादा जल्दी ठंड लग जाती है, तो इस तरह से उनके लिए ये गर्म कपड़ा आप उनके शूज़ में ज़रूर डालें। अगला हैक भी सर्दी से रिलेटेड ही है। जैसे अब सर्दी आने वाली है तो खांसी, जुकाम इस तरह की प्रॉब्लम्स होती ही रहती हैं, तो इनसे हम कैसे छुटकारा पा सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि इस तरह से सौंफ, इलायची, काली मिर्च, लौंग और सौंठ पाउडर जो है आपको ले लेना है। उसके बाद में इन सबको आप इमाम दस्ते में डालकर कूट लें, चाहे आप इसे मिक्सी में डालकर पीस लें एकदम से। और यहाँ पर आप इसमें जो होती है मुलट्ठी उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको अच्छी तरह से कूटने के बाद में आप इस तरह से एक कंटेनर ले लेना है और कंटेनर में आपको इस मसाले को डाल देना है और साथ ही में इसमें आपको सौंठ पाउडर भी डाल देना है।
तो जब भी
आप चाय बनाएं तो इस मसाले को चाय में ज़रूर ऐड करें, इस तरह की प्रॉब्लम्स आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। तो विंटर में इस मसाले का ज़रूर यूज़ करें। एक महीने के लिए आप इसे स्टोर कर कर भी रख सकते हैं।
मेरा
अगला हैक है ऑयल को लेकर। ऑयल जब भी हम मार्केट से लाते हैं तो हम इस तरह से इसे कुकिंग ऑयल की बोतल में डाल लेते हैं या फिर कंटेनर में डाल लेते हैं, लेकिन जो एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो हमारी इस तरह से काफ़ी सारा ऑयल बोतल में लगा रहता है जो कि वेस्ट हो जाता है। तो ये हमारा ऑयल बिल्कुल भी वेस्ट ना हो क्योंकि हमने पैसे खर्च किए हैं तो ये ऑयल भी हमारे बहुत ही काम आ सकता है। तो आपको क्या करना है कि इस तरह से बोतल को जो है आप इस तरह से गिलास या फिर लीटर में उल्टा कर कर ओवरनाइट के लिए रख दें। इस टिप को आप बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, काफ़ी सारा ऑयल आपका वेस्ट होता है तो आप इस टिप को ज़रूर फॉलो करें। इस तरह से काफ़ी सारा ऑयल निकल आएगा, उसे आप सब्जी में यूज़ कर सकते हैं। अगला हैक सॉक्सेस को लेकर है। सॉक्स भी जब हम कहीं भी रख देते हैं ऑर्गेनाइज कर कर, जब हम पहनते हैं विंटर्स में तो ये काफ़ी ठंडी लगती है, तो ये बिल्कुल भी ठंडी ना लगे तो आप इनको उल्टा कर कर प्रेस करें, अंदर से उल्टा कर कर प्रेस करें, फिर आप सीधा कर कर भी प्रेस करें। जब भी आपको पहननी हो तुरंत ही इस पर आप प्रेस करें तो ये काफ़ी अच्छी तरह से गर्म हो जाती है। तो इस तरह से आप इसे ईजिली पहन सकते हैं। अगला जो हैक है वो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। क्या होता है जब भी हम रजाई या फिर कंबल वगैरह ओढ़ कर इस तरह से लेटते हैं तो सर्दियों में सबके साथ यही प्रॉब्लम होती होगी कि पैर हमारे ठंडे हो जाते हैं, आपस में लगते रहते हैं, जिससे और भी ज़्यादा ठंड लगती है। तो ये प्रॉब्लम ना हो तो उसके लिए आपको इस तरह से एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल ले लेनी है बड़ी वाली, और इसमें आपको डाल देना है इस तरह से गर्म पानी। तो बुज़ुर्ग लोगों के लिए ये टिप बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, उनको काफ़ी ठंड से आप राहत दे सकते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है कि इस बोतल को आप जब भी आप लेटें गर्म पानी कर कर इस तरह से अपने पैरों के बीच में आपको इस तरह से इस बोतल को रख लेना है। इससे एक तो आपस में पैर बिल्कुल भी नहीं लगेंगे, जिससे हमें ठंड बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लगेगी, और इस तरह से पैर जो है हमारे हीट होते रहेंगे गर्म पानी की वजह से, हमारे पैर जो है बिल्कुल भी ठंडे नहीं पड़ेंगे। तो बुज़ुर्ग लोगों के लिए ये टिप आप ज़रूर फॉलो करें। आई होप कि टिप आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो कुछ यही hacks है जो मैंने आपके साथ शेयर करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय गाइज, मिलते हैं इसी तरह की और भी नई टिप्स और ट्रिक्स के साथ।